हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ के सब्जेक्ट इंग्लिश के वीक नंबर टेन की worksheet को सॉल्व करेंगे, जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस worksheet का टॉपिक है चैप्टर टेन हेलन केलर। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं बच्चों न्यू वर्ड्स। फर्स्ट है स्ट्रिक्ट। स्ट्रिक्ट का मीनिंग होता है सेवर, स्ट्रिक्ट यानी कि कठोर। नेक्स्ट है डियरली, इसका मीनिंग होता है ग्रेटली यानी कि बहुत ही प्यारा। इलनेस, इलनेस का मीनिंग होता है सिकनेस यानी कि बीमारी। अंडरस्टैंड का मतलब होता है टू नो, इट मीन्स जानना या समझना। अब है question number one, circle the correct word. यहाँ पर बच्चों सही वर्ड पर सर्कल करना है। फर्स्ट में बच्चों cat and bat, cat means होती है बिल्ली और बैट मीन्स होती है चमगादड़। तो बच्चों यहाँ पर पिक्चर में क्या है, कैट, तो यहाँ पर कैट पर सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है van and fan, van means होती है गाड़ी और फैन मीन्स होता है पंखा। तो बच्चों पिक्चर में क्या है, वैन, तो यहाँ पर वैन पर सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है मैप, मैप कहते हैं नक्शा को और कैप मीन्स होता है टोप। तो बच्चों यहाँ पर पिक्चर में क्या है, ये कैप है, तो हम कैप्स वर्ड पर सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है hat and rat, hat means होती है बच्चों टोपी और रैट मीन्स होता है चूहा। तो पिक्चर में है बच्चों रैट, तो हम रैट पर सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है bat and rat, bat means होती है चमगादड़ और रैट मीन्स होता है चूहा। तो बच्चों पिक्चर में क्या है, बैट, तो हम बैट पर सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है man and pan, man means होता है आदमी और पैन मीन्स बच्चों जो फ्राई पैन होता है खाना बनाने वाला बर्तन उसे कहते हैं। तो पिक्चर में मैन है इसलिए मैन पर सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है कैन एंड पेन, तो बच्चों यहाँ पर ये पेन है तो हम पेन पर सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है cap and map, cap means होती है बच्चों टोपी और मैप मीन्स होता है नक्शा। तो पिक्चर में क्या है, मैप, तो हम मैप पर सर्कल करेंगे। अब है question number two, answer the following questions. Question is who was Helen Keller, Helen Keller कौन थी? तो बच्चों आंसर है Helen Keller was a blind and deaf little girl. Helen Keller एक अंधी और बहरी छोटी लड़की थी। नेक्स्ट है how do people read when they can not see, लोग जब देख नहीं पाते हैं तो वो कैसे पढ़ते हैं? तो बच्चों आंसर है the people who can not see, लोग जो देख नहीं सकते रीड थ्रू ब्रेल स्क्रिप्ट, तो वो बच्चों ब्रेल लिपि के द्वारा सीखते हैं। जो देख नहीं पाते वो ब्रेल लिपि के द्वारा पढ़ते हैं और जो सुन नहीं पाते वो साइन लैंग्वेज के द्वारा सीखते हैं। अब है question number three, read the sign language alphabet. बच्चों यहाँ पर आपको साइन लैंग्वेज अल्फ़ाबेट को लिखना है।
जैसे बच्चों ये है ए का साइन, ये बी का है, सी डी इस तरीके से बनाएंगे हैंड से, ई एफ जी एच का साइन है, I J K L M N O P, ये है बच्चों Q R S T U V W X Y Z. तो बच्चों इस तरीके से इन साइंस के द्वारा वर्ड्स बनाते हैं। तो बच्चों यहाँ पर हमें बनाना है हैट इज एन एग्जाम्पल। यहाँ पर बच्चों हैट जो वर्ड है वो एक एग्जाम्पल है। सिमिलरली बिल्कुल ऐसे ही form for words like mat and bat etcetera. तो बच्चों आपको मैट और बैट ऐसे शब्दों को बनाना है। तो बच्चों आप यहाँ देख सकते हैं हैट जो है किस तरीके से साइन लैंग्वेज द्वारा बनाया गया है। ये बच्चों एच है, इस तरीके से ए बनाएंगे और ये टी हैट। तो अब बच्चों हमें बनाना है मैट एंड बैट। तो यहाँ पर बच्चों एम किस तरीके से बनाया गया है, ये एम है तो यहाँ पर एम बनाएंगे। उसके बाद ये है बच्चों ए, तो यहाँ पर ए बनाएंगे। फिर बनाना है बच्चों टी, तो टी कैसे बनाएंगे, टी इस तरीके से बनाएंगे तो हो गया मैट। ऐसे ही बच्चों बैट बनाना है तो बी बच्चों इस तरीके से बनाएंगे बी, उसके बाद ए और टी, बैट। अब है बच्चों question number 4, read the passage and answer the question. Bob the frog. बच्चों पैसेज को पढ़िए और क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। Bob is with orange colour and black spots. Bob जो है उसका ऑरेंज रंग है, संतरी रंग है और उस पर ब्लैक स्पॉट्स हैं, काले स्पॉट्स हैं। He has a long sticky tongue. उसकी टंग कैसी है और उसकी टंग स्टिकी है, चिपकाने वाली। That he uses to catch fly, जो कि मक्खियों को कैच करने के लिए वह यूज़ करता है। He lives near a pond. वह एक पॉन्ड के पास रहता है। Sometimes he goes into the water, कभी कभी वह पानी में जाता है। And sometimes he stays on the land, और कभी कभी वह बाहर ही रहता है। Bob has strong legs. Bob की लेग्स बहुत ही स्ट्रॉन्ग हैं। That he uses to hop, जिनका यूज वह उछलने के लिए करता है। When Bob was a little baby, जब बॉब एक छोटा बेबी था, he was called a tadpole, तो उसे टैडपोल कहा जाता था। अब बच्चों क्वेश्चंस हैं। What is Bob? Bob क्या है? तो बच्चों Bob is a frog. Bob, Bob एक मेंढक है। What is the colour of Bob? Bob का रंग कैसा है? तो बच्चों orange colour with black spots. What type of tongue does Bob have? Bob की टंग कैसी है? Long and sticky. What does Bob use tongue for? Bob अपनी टंग का यूज किसके लिए करता है? He uses to catch flies, मक्खियों को पकड़ने के लिए। What was Bob called when he was baby? जब बॉब छोटा था तो उसे क्या कहा जाता था? तो बच्चों क्या कहा जाता था? टैडपोल।
अब है बच्चों question number four, find and write all the words in the correct column. यहाँ पर बच्चों कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, इनमें से हमें फाइंड आउट करना है नाउन कौन से हैं, वर्ब कौन से हैं और एडजेक्टिव्स कौन से हैं। तो बच्चों वर्ड्स हैं home, mail, heavy, sing, pink, swim, cold, hard, jump, letter, hot, fall, run, big, mom. तो इनमें बच्चों नाउन है मॉम, मॉम कहते हैं बच्चों मदर को, लेटर पत्र, होम कहते हैं घर को और मेल, मेल कहते हैं बच्चों संदेश को। नेक्स्ट है वर्ब्स। इनमें बच्चों अब क्रिया कौन कौन सी, इट मीन्स वर्ब, सिंग गाना, स्विम तैरना, जंप कूदना, फॉल गिरना, रन दौड़ना। तो ये सभी क्या हैं, वर्ब्स हैं। नेक्स्ट है एडजेक्टिव्स। बच्चों अब यहाँ पर एडजेक्टिव्स कौन से हैं, इट मीन्स ऐसे वर्ड जो किसी नाउन की या प्रोनाउन की विशेषता बताते हैं। तो कौन कौन से वर्ड हैं, जैसे कि हैवी। नेक्स्ट है पिंक, जैसे कह सकते हैं पिंक ड्रेस, तो गुलाबी ड्रेस, गुलाबी क्या है, एडजेक्टिव है। कोल्ड। नेक्स्ट है हॉट, उसके बाद है बच्चों हार्ड, देन बिग। अब है बच्चों sing along. Pretty Peep, I have a little sister, मेरे एक छोटी बहन है। They call her Pretty Peep, वे उसे बहुत ही प्रेटी पीप कहकर बुलाते हैं। She wades in the waters deep deep deep. She climbs up the mountains, वह माउंटेन्स पर चढ़ती है। हाई हाई हाई, बहुत ऊंचा। माय प्रेटी लिटिल सिस्टर, मेरी प्यारी छोटी बहन। She had just one eye, उसके पास एक ही आंख है। Who is Pretty Peep, तो फिर कौन प्रेटी पीप है?
लिटिल सिस्टर। तो यहाँ पर सभी बच्चे लिखेंगे little sister.
Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.